जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? Charger, fast charger, very fast charger. और सही में अगर देखा जाए तो किसी भी एक smartphone में जो फास्ट चार्जर है वो बहुत ही ज़्यादा सही चीज़ है और बहुत ही कमाल की इनोवेशन है, क्योंकि अगर एक स्टूडेंट है जो कॉलेज में पढ़ रहा है भाई, उसको जल्द से जल्द चार्ज करके फटाफट क्लास में जाना है, क्योंकि रियल लाइफ में बहुत लेट उठता है। उसके बाद खाना नहाना तो पता नहीं, क्लास पहुंच जाए बड़ी बात है। मैं बीटेक का स्टूडेंट रह चुका हूँ तो आप समझ सकते हैं। और कुछ लोग भाई गेमिंग करना पसंद करते हैं, बहुत ज़्यादा गेम खेलते हैं, क्योंकि फ़ोन आज की डेट में एक काम तो करता ही नहीं ना, लोग नॉर्मल यूज़ करते हैं, लोग सब कुछ करते हैं। इन शॉर्ट फास्ट चार्जर बहुत यूजफुल है, but fast charging needs to stop. अब आप कहेंगे ये क्या लॉजिक हुआ भाई, इतनी देर से मैं तारीफ कर रहा हूँ, अब कह रहा हूँ ये रुकना चाहिए। मैं आपको चार से पांच सॉलिड रीजन बताऊंगा प्रैक्टिकल कि क्यों ये काइंड ऑफ गिमिक होता चला जा रहा है, मार्केटिंग होता जा रहा है और कुछ नहीं, उल्टा आपका नुकसान हो रहा है। और सीधा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आपका फायदा होगा, मतलब कर दीजिए यार, तीन मिलियन भी जाना हमको। तो अगर सीधा आपको वो पांच पॉइंट ही देखने हैं तो ये टाइम स्टैम्प दे दूंगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वहां जा सकते हैं। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ भाई, चार्जिंग स्टैंडर्ड क्या था, टेन वोल्ट का होता है, फिर हमें फास्ट चार्जर आने लग गए फिफ्टीन वोल्ट, हालांकि अब वो फास्ट चार्जर नहीं रह गया, सैमसंग कहता है सिर्फ उसे फास्ट चार्जर। लेकिन फिर ट्वेंटी फाइव वोल्ट आया, फिर thirty three volt, sixty seven volt, eighty volt, one twenty volt का भी चार्जर हमने देख लिया। और तो और यहाँ इन्फिनिक्स के फोन में हंड्रेड एट्टी वोल्ट का चार्जर आ चुका है। और आप में से बहुत से यूजर हैं जो fast charger, super fast charger use करते हैं, जैसे ओप्पो सुपर वूक चार्जर बोलता है, और ओप्पो का ही घर की खेती आपको पता ही है कि क्या है, यहाँ वन प्लस और साथ में रियलमी, ये लोग नाम बदल देते हैं, टेक वही है पीछे का। जैसे वन प्लस वॉप चार्जर बोल देता है, या फिर अभी जो वन प्लस का ये मेरे पास पड़ा हुआ है ये सुपर वूक चार्जर है। और शाओमी का वन ट्वेंटी वोल्ट का जो था उन्होंने हाइपर चार्ज बोला हुआ है। आईकू का जो super fast चार्जर आता है ये फ्लैश चार्ज बोलते हैं। तो इस तरीके से काम करते हैं। और याद रखिएगा जो ये एकदम से super fast चार्जर है ना, ये ज्यादातर फोन क्या करते हैं, इनके चार्जर अलग होते हैं भाई, इनकी वायर भी अलग होती है और फोन के अंदर सर्किट भी अलग तरीके से काम करता है। इवन ये लोग क्या करते हैं, जल्दी चार्ज हो तो एक बैटरी को दो पार्ट बना देते हैं, तो हाफ हाफ करके चार्ज होगा फोन के अंदर, तो जितनी देर में चार्ज होना होता है टाइम आधा हो जाता है चार्ज होने के लिए। तो ये थी पूरी स्टोरी। और एक और चीज बताई थी आपको, किसी भी चार्जर का आउटपुट देखने के लिए आपके चार्जर पे वोल्ट और करंट होता है, V into आई कर लिया करो। जैसे लिखा है नाइन वोल्ट थ्री एम्पियर, तो ट्वेंटी सेवन वोल्ट का चार्जर हो गया। और कई लोग पूछते हैं कमेंट में, क्या भाई 66 वोल्ट का चार्जर है, हम अपने फोन को चार्ज कर सकते हैं, क्योंकि वो तो 33 वोल्ट के चार्जर को सपोर्ट करता है। यस कर सकते हो, अगर आप ध्यान से देखोगे चार्जर के पीछे अलग अलग आउटपुट लिखा रहता है, तो एक ही charger different type of output दे सकता है। एक और लेटेस्ट एग्जांपल दूं, वीवो का वी ट्वेंटी सेवन प्रो आया, चार्जर एट्टी वोल्ट का दे रहे हैं, लेकिन सपोर्ट वो 66 वोल्ट को करता है, तो वो 66 वोल्ट से चार्ज हो जाएगा। और आपके मन में आता है भाई कि हाँ ये सेफ है कि नहीं है, तो ब्रांड्स के हिसाब से तो देखो super fast charger like 120 volt या फिर 100 वोल्ट, जैसे शाओमी का एग्जांपल की वेबसाइट के दिखाता हूं मैं, जो इनका 120 वोल्ट का चार्जर है, बहुत सारे सेफ्टी लेयर यूज होते हैं, सर्किट अलग यूज होता है, टेम्परेचर को डिटेक्ट करने के लिए सेंसर होते हैं ताकि भाई फोन ज्यादा हीट हो रहा हो तो चार्जिंग स्लो कर दिया जाए। इसको मल्टीपल टाइम टेस्ट किया जाता है ताकि बैटरी को सेफ रखा जा सके और तो और सॉफ्टवेयर में भी ऑप्शन देते हैं, अगर उसे डिसेबल कर दोगे तो फोन super fast चार्ज नहीं होता, फास्ट चार्ज होता है। अच्छा तो लगता है ये सब जल्दी जल्दी चार्ज होता है, बट मोस्टली ब्रांड्स ये काइंड ऑफ गिमिक की तरह यूज करते हैं, मार्केटिंग की तरह यूज करते हैं। जैसे कई बार क्या होता है, ब्रांड्स के पास इनोवेशन के नाम पे जब कुछ बचता नहीं है खास, तो वो लोग ऐसी चीजों को टारगेट करना शुरू कर देते हैं जो होता तो काम का एक लेवल तक, बट उस लेवल को उस पार चले जाते हैं जो काम का नहीं, सेंसिबल नहीं रहता इतना काम करेगा। जैसे अभी देखो, ओप्पो ने लास्ट ईयर बार्सिलोना में दिखाया था 240 वोल्ट का चार्जर, वो डेमो था। तो ओप्पो का ही ब्रांड है रियलमी, रियलमी ने रियलमी जी टी थ्री में प्रैक्टिकली दे दिया 240 वोल्ट का चार्जर, जो इनके 4600 एम एच बैटरी को 10 मिनट के अंदर चार्ज कर सकता है, ओनली 10 मिनट्स। और ये चीज और नेक्स्ट लेवल पे चली जाती है। अभी मैंने रिसेंट देखा, एक मॉडिफाइड फोन है Redmi Note 12 सीरीज का, इसके अंदर 4100 एम एच की बैटरी है, 300 वोल्ट का चार्जर है ये, और 5 मिनट्स में चार्ज कर सकता है इसकी बैटरी को। अब 300 वोल्ट का चार्जर एग्जैक्टली कब आएगा मार्केट में, इसका एग्जैक्ट डेट नहीं पता हमें, बट क्या हमें इसकी जरूरत है? मैं इन सब चीजों के जो भी बहुत ज्यादा एक लेवल हो सकता है कल को 400 वोल्ट का चार्जर ले आए, हू नोज। अब मैं इनके 5 एक्चुअल डिसएडवांटेजेस बताता हूँ जिसकी वजह से आपको भी फील होगा कि हाँ भाई ये काम करते हैं बट इनकी जरूरत नहीं है। पहला, अगर आप एक 10 वोल्ट का चार्जर खरीदते हो आज की डेट में अच्छे ब्रांड का चार से पांच सौ रुपए मिलता है। सेम टाइम वन प्लस का जो सुपर वुक 80 वोल्ट का चार्जर है ये वन प्लस की ऑफिशियल वेबसाइट पे दो हजार रुपए का है, टू थाउजेंड रुपीज। तो कॉस्टिंग बढ़ना ही है, जाहिर सी बात है, उसका टेक अलग है, वो महंगा पड़ता है कंपनी को बनाना। सिमिलरली 120 वोल्ट का चार्जर और महंगा होगा, 240 वोल्ट का चार्जर और महंगा होगा। तो जब आप फोन खरीदते हो इनके साथ जब ये चार्जर दिया जाएगा तो वो फोन की प्राइस को बढ़ा देते हैं, जो कि डेफिनेटली एक यूजर नहीं चाहेगा। उसके बदले वो यूजर कहेगा वही पैसा हम एक्स्ट्रा दे सकते हैं अगर सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस अच्छा हो, कैमरा अच्छा हो, अपडेट्स अच्छे आते हो, जिससे हम एक बार फोन खरीदें 3 से 4 साल हमें दिक्कत ना हो। बट हाँ, उसकी जगह मैं ये नहीं कहता कि वो 10 वोल्ट का चार्जर दे दो, हमें एक ऐसा चार्जर चाहिए जो मिनिमम से मिनिमम भी, अगर मैं अपना ओपिनियन दूं, आपका अलग हो सकता है, कमेंट बताना, 20 टू 30 मिनट लग जाए चार्ज होने में। इससे ज्यादा Fast Charging की क्या हमें जरूरत है? क्योंकि इसी में अगला पॉइंट ये कहना चाहूंगा, जो मेरा पर्सनल ओपिनियन है, इसी बहाने हम एटलीस्ट फोन को आधा घंटा तो अपने से दूर रखेंगे। और अगर हम नहाते हैं, खाना खाते हैं या कुछ भी ऐसा काम करते हैं, इतना टाइम हमें लगता है 15-20 मिनट, फोन को चार्ज हो जाएगा। वैसे भी हमेशा फोन 100% हम चार्ज नहीं करते। और तीसरा एक्चुअल जो सबसे बड़ा नुकसान है, कोई भी चार्जर अगर आप फोन के साथ लेते हैं, खरीदते हैं, मिलता जो भी है, अगर ये जो चार्जिंग केबल है ये ऐसे खराब हो जाए, मुड़ जाए, खो जाए, सेम विद चार्जर के साथ ये पॉइंट कहूंगा, तो हमें एक्स्ट्रा पैसा देना पड़ता है खरीदने के लिए। और वो चार्जर सिर्फ वो पर्टिकुलर फोन के साथ उतना फास्ट चार्ज करता है, बाकी फोन के साथ नहीं करेगा, क्योंकि ब्रांड सभी में एक चीज लेके आना नहीं चाहते और एक चीज पे चलना नहीं चाहते। एनवायरमेंट बचाने के नाम पे हम बॉक्स में चार्जर नहीं देंगे, हम पॉलिथीन हटा के कागज लगा देंगे, बट हम एक जैसा चार्जर नहीं देंगे। और फोर्थ पॉइंट तो इससे भी ज्यादा मतलब आपको रियल लाइफ में फील हो जाएगा। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने Xiaomi का 120 वोट के साथ फोन को चार्ज करके देखा हाइपर चार्ज के साथ, एक्चुअली जितने मिनट में वो क्लेम करते हैं 20 मिनट से नीचे चार्ज हो जाता है, बट समटाइम्स 26 मिनट भी लग सकता है, क्योंकि इतना फास्ट चार्जर से फोन चार्ज होता है, हीट ज्यादा प्रोड्यूस होता है। क्या वो यूजर हमेशा एसी में बैठ के फोन चार्ज करता है? नहीं करता, बहुत कम टाइम होता है ऐसा। तो भाई क्या मतलब हुआ इस लॉजिक का कि हम फास्ट चार्ज लेके भी उसे हमेशा फास्ट चार्ज नहीं कर सकते। और फिफ्थ पॉइंट, फास्ट चार्जर से क्या एक्चुअल बैटरी लाइफ पे फर्क पड़ता है? बहुत से आपको आर्टिकल मिलेंगे हाँ पड़ता है, बहुत से आर्टिकल मिलेंगे नहीं पड़ता, ब्रांड भी कहेगा नहीं पड़ता, क्योंकि multiple sensor, temperature sensor, protection layer लगा होता है, हम उसको मान लेते हैं, चलो डायरेक्टली नहीं पड़ता, बट इनडायरेक्टली लाइफ कम हो सकती है। कैसे? अगर आपका फोन स्लो चार्ज होगा, थोड़ा टाइम लेगा, तो प्रैक्टिकली आप उसे कम चार्ज करने लग जाते हो। सेम टाइम एक ऐसा फोन जो फास्ट चार्ज होता है, हम सोचेंगे कोई बात नहीं ड्रेन हो जाएगा, फिर charging पे लगा देंगे, थोड़ा सा लगाएंगे निकाल देंगे, ये रिपीट होता रहता है। तो अगर किसी बैटरी की लाइफ 400 साइकिल है तो एक super fast चार्जर के साथ नॉर्मल चार्जर के कंपेरिजन में आप फोन ज्यादा चार्ज कर रहे हो तो उसकी लाइफ कम हो रही है। तो सवाल वही आता है कि हमें फास्ट चार्जर चाहिए, भाई बिल्कुल चाहिए, लेकिन हमें एक लिमिट तक चाहिए। That's why मैंने कहा नीड्स टू स्टॉप, भाई एक लिमिट होनी चाहिए इसकी। और फन फैक्ट ये है कि कोई भी एक ऐसा ब्रांड जो कि अच्छा माना जाता है मार्केट में, चाहे वो गूगल पिक्सल के फोन हो, चाहे वो आईफोन हो, चाहे वो सैमसंग के फ्लैगशिप हो, इनमें से कोई भी एक लिमिट से ऊपर charging को प्रमोट नहीं करता, क्योंकि उसे पता है हमारे फोन में बाकी चीजों के एक्सपीरियंस में ज्यादा बेटर दम है। इन्फिनिक्स कल को 500 वोल्ट का चार्जर ले आए एक फोन के साथ और चालीस हजार का बेच के दिखाए, नहीं बिकेगा। मैं ये भी एग्री करता हूं कि भाई यहाँ पिक्सल और एप्पल और सैमसंग इनको भी थोड़ा तो ऊपर जाना चाहिए, मिनिमम 45 वोल्ट तो देना चाहिए। लेकिन मैं ये भी नहीं चाहूंगा कि ये ब्रांड्स 80 वोल्ट या 100 वोल्ट से ऊपर जाके हमें चार्जर दें। क्या आप चाहोगे? कमेंट में बताना, और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में।